हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई किचन, आज मेरी रेसिपी है बदामी चिकन थाय, ये देखिए कितना अच्छा हो कितना टैस्टी जो दिखने में लग रहा है, खाने में भी ये उतना हिस्टी है, एक पर ज़रू ट्राइ कीजी आप, इसके लिए मैंने एक चिकन थाय लिय इसके लिए मैंने सबसे पहले नमक आड़ किया है, और इसके बाद हम इसमें लाल मिर्च आड़ करेंगे, लाल मिर्च आड़ करने के बाद पिसी हुई काली मिर्च वह आड़ करेंगे हम इसमें, पिसी हुई काली मिर्च वह आड़ करने के बाद हम आदा निम्बू लेंग है बहुत ही अच्छा आता है इसलिए इसमें निम्बुकरस एड़ करने के पाद आप इसको अच्छी तरह से हम मसाले को अच्छी तरह से मिस कर देंगे और 15-20 मिन्ट के लिए हम इसी तरह इसको रहने देंगे और बाकी के जो मैं के लिए हम ऐसे रख देंगे उसके बाद हम इसमें मसाले आट करेंगे पंद्रा मिन तो हो गए हैं अब इसके बाद हम जो कुछ मसाले इसमें और आट करेंगे मैंने चमच लिया है लग्सन अद्रक का पेश लिया है मैंने उसको आट कर देंगे और मैंने लिये हैं कुछ बदाम बदाम इसमें जो है छे साथ बदाम को मैंने करश कर लिया है ये देखिए इस तरह है इस बदाम को जादा करश नी करना है वारिक इतना ही करश करना है थोड़ा दरदरा रहना बदाम को दरदरा ही रखना है हमें ये देखिए इस तरह और मेन इसका जो है डिश में हम इसका नाम दिया है हमने बदामी चिकन थाए तो इसमें बदाम तो अच्छे तरह ही हमें इस मिक्स करने है और आदा चमच इसमें एड़ किया है मैंने चिकर मसाला chicken masala अड़ करने के बाद अब इसमें हम konflore add करेंगे एक ही चमबस हमें अड़ करना है konflore add करने से जो हम इसमें उसमें masala अड़ कर रहे हैं वो इसमें अच्छी तरह से चिपक जाएंगे और जब इसको fry करेंगे तो अच्छा टैस्ट आगा और मैंने थोड़ा सा गरम मसाला लिया है गरम मसाला इसमें अट कर देंगे अब लेंगे हम 2 स्पून लेंगे दही जिसमें पानी नहीं होना चाहिए इसको फैट लेंगे इसमें बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए दही में और इसको अच्छी तरह फैट के इसमें अट कर देंगे ये देखे मैंने फैट दिया है दही को और इसमें अट कर दिया है अब दही अट करने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, मसाले को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हमें दो गंटे के बाद ही फ्राय करना है दो गंटे के बाद फ्राय करने से जो इसमें जो मसाले हैं जो हमने जो मैरिनेट किया है इसको वो अच्छी दरह से इसमें मिक्स हो जाएंगे मसालों के साथ ये देह की दो गंटे हो चुके हैं अब मैने एक पैन लिया है ग्रिल पैन लिया ये, इसमें नोरनेस्टिक है ये और दो तिन बंडे थोड़ी सी ओईल की लगरग दी है उसमें मैने इसको हम इसको प्राइ करेंगे ये देखिए मसाले कि इतनी अच्छी तरह से इसमें चिपक गए है मैंने इसमें थोड़ा साई ओयल एड़ किया है क्योंकि ये नोन स्टिक है ग्रिल पैन और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम ही रखा है ज्यादा तेज भी ने रखा और ज्यादा कम भी ने रखा मीडियम ही रखना है और 10-15 मिन हमें इसको पकाना है दोनों साइट से पकाना है ये देखिए इसमें जो मसाल आ है कितनी अच्छी तरह से इसमें चिपक गए है अब 10-15 मिन होने के बाद हम दूसरी सेड़ इसको पलड देंगे यह आप देख सकते हैं इसका टैस्क तो बहुत ही अच्छा आता है एक बराप बनाकर जरूर ट्राइ कीजिए बदानी चिकन लेक्ट थाए मैंने दूसरी सेड़ इसको पलड दिया है और देख सकते हैं आप इसमें मसाले जो हैं बिल्क अगर आपको मेरे रेस्पी अच्छी लगे चिकन बदामी चिकन लेक्ट थाए तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए